ये है नारियल का modak, बहुत ही स्वादिष्ट बनके तैयार होता है। इस गणेश चतुर्थी पे मिनटों में बन जाता है। मैं हूँ सुप्रिया, Supriya's Rannaghor में आपको स्वागत है। सबसे पहले मैंने ले लिया एक फ्रेश ताज़ा नारियल और इस नारियल को अच्छे से इसका अंदर का पार्ट मैंने निकाल लूँगी। ठीक इसी तरह से मैंने नारियल को खींच कर लिया और इसमें लगभग 200 ग्राम करीबन मेरा नारियल हुआ, उसके हिसाब से मैंने गुड़ भी ले लिया 200 ग्राम। अभी गैस के ऊपर पैन बिठा के अच्छे से मैंने कढ़ाई को गरम कर लिया और गरम कढ़ाई में मैंने नारियल को डाल देती हूँ। नारियल डालने के बाद ही मैंने एक बार चला लेती हूँ। उसके बाद मैंने इसमें डाल दूँगी मेरा जो गुड़ है उसको भी डाल देती हूँ। गुड़ और नारियल को डालने के बाद अच्छे से मिलाना है और गैस का फ्लेम लो रख के आपको एक दो मिनट तक भूनना है। एक दो मिनट के बाद इसमें मेन इंग्रेडिएंट्स में बात डालने वाली हूँ। मैंने ना सबसे पहले क्या किया, एक लीटर दूध को अच्छे से उबाल के उसका मलाई एकदम मलाई जैसा दूध बना लिया, सूखा के ढाई सौ मिल कर लिया था, वही दूध अभी इसमें मैंने डालने वाली हूँ। और पूरा दूध का कलर भी देखो क्रीम जैसा कलर आ गया और मलाई बहुत सारे जम के जम गया। ये दूध डाल के मुझे लगभग दस मिनट तक अच्छे से पकाना है। और इस तरह से मेरा देखो पाँच मिनट हो गया, इसका कलर भी चेंज हो गया और अच्छे से अभी इसमें सुंदर सा खुशबू लाने के लिए मैंने इसमें डाल दूँगी प्रोटीन पाउडर। मैं मेरा चैनल पे प्रोटीन पाउडर की रेसिपी है, वही ड्राई फ्रूट्स का प्रोटीन पाउडर मैंने इसमें दो टेबलस्पून डाल दिया। और ये डालने के बाद थोड़ा सा और गाढ़ा हो जाएंगे और खाने में उतना टेस्टी भी बनेंगे। छोटे बड़े सबको दे सकते हो ये modak की रेसिपी, क्योंकि इसमें प्रोटीन पाउडर है जो हड्डियों को भी मजबूत बनाएंगे खाने में और छोटे बड़े आसान से खा लेंगे। और इसमें डालूंगी थोड़ा सा इलायची पाउडर। इलायची पाउडर को मैंने ना शक्कर से पीस लिया था और इसको मैंने लगभग और पाँच मिनट पकाने के बाद पूरा सूख गया। इसको मुझे और पाँच मिनट तक और कुक करना है। अभी इसमें मैंने एक टेबलस्पून घी डाल दिया। घी डालने के बाद इसको अच्छे से और एक बार पकाना है। अभी गैस का फ्लेम मैंने थोड़ा सा हाई कर दिया, बाद में मैंने थोड़ा सा लो करके, क्योंकि नीचे से नहीं तो लग जाएंगे, इसलिए मैंने हाई लो करके इसको पका लूँगी। लगभग मेरा ये modak बनाने के लिए 10 से 15 मिनट का ही समय लगेंगे, ज़्यादा टाइम नहीं लगता ये रेसिपी बनाने में और बहुत ही स्वादिष्ट बन के तैयार हो जाता है। देखो ये जब डो फॉर्म पे आ जाएंगे ना तब गैस का फ्लेम ऑफ कर देना। ये एक डो का फॉर्म आ गया, मैंने अभी गैस का फ्लेम ऑफ कर दिया और इसको मैंने निकाल लूँगी। इसका कलर भी देखो पूरा चेंज हो गया और बहुत ही सुंदर सा खुशबू आ रहा है। इसको मैं एक सबसे पहले क्या करना है, गैस तो फ्लेम बंद कर दिया मैंने ना, इसको ढक के रख दूंगी पाँच मिनट के लिए। तब तक मैं आगे का जो प्रोसेस है वो कर लूँगी। और ये रेसिपी आप लोग कहाँ से देख रही हो वो भी मुझे कमेंट करके बताना। अच्छा लगे तो फ्रेंड लोग के साथ ज़्यादा ज़्यादा शेयर करना। और आप लोग के पास कोई रिक्वेस्टेड रेसिपी है तो वो भी मुझे कमेंट करके बताना, मैं वही रेसिपी लेके आप लोग के साथ हाजिर हो जाऊंगी। चलो अभी इसको ढक देती हूँ, दो से तीन मिनट लिया तो पाँच मिनट के लिए। आपके पास ज़्यादा टाइम है तो रख सकते हो। मैंने ढक देने के बाद इसको निकाल लूँगी एक बाउल में। और ये बनाने के लिए, modak बनाने के लिए आपके पास मैंने घी ले लिया और एक modak का मोल्ड ले लिया। आपके पास मोल्ड ना हो तो हाथ से भी बना सकते हो, मैंने वो भी दिखा दूंगी किस तरह से। सबसे पहले मोल्ड में मैंने थोड़ा सा घी लगा देती इस, इसी तरह से अंगुली की मदद से। और आपके पास मोल्ड ना हो तो ये रेसिपी आप लोग पूरा देखना किस तरह से मैंने हाथ में भी modak बना के दिखाऊंगी। बहुत ही स्वादिष्ट बनता है और ये modak बना के आप महीना भर रख के खा सकते हो, एक दो महीना तो बाहर रख के खा सकते हो और फ्रिज में भी रख के खा सकते हो। बहुत ही स्वादिष्ट बनता है। सुबह भी एक एक लड्डू जैसा खा लेंगे ना, ये modak खा लेंगे, बहुत ही आपको फुर्ती मिलेंगे क्योंकि इसमें प्रोटीन पाउडर भी है, नारियल भी है, दूध भी है। बहुत ही स्वादिष्ट बन के तैयार हो गया। और इसका जो साइड का भाग था ना, इसको मैंने हाथ से थोड़ा चिकना कर दिया। इसी तरह से मेरा देखो एक modak बन के तैयार हो गया बहुत सुंदर से। इसको मैंने एक प्लेट में रख देती हूँ। इसी तरह से मुझे बाकी का modak भी बना ले बना लेना है और इसके बाद आपको दिखा दूंगी एक हाथ से किस तरह से बनाता है। यह modak की रेसिपी बहुत ही झटपट बनता है। आप कोई भी modak बनाओ, modak का रेसिपी बनाने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता। मेरे चैनल पे ढेर सारे modak की रेसिपी है, रवा modak है, बेसन modak है, modak लड्डू है, बहुत सारे modak की रेसिपी है, आप लोग देख सकते हो। नारियल का modak मैंने और एक पहली बनाई थी एक साल पहले, वो भी आप लोग देख सकते हो, बहुत ही स्वादिष्ट बनता है। और इसी तरह से एक बार आप प्रोटीन पाउडर डाल के बनाना और मिल्क के साथ बहुत ही स्वादिष्ट बन के तैयार होता है। इसी तरह से बातों बातों में मेरा तीन modak बनके तैयार हो गया। चलो आगे का modak मैंने हाथ से किस तरह से शेप देना है वो भी दिखा देती हूँ। सबसे पहले हाथ से इस तरह से लड्डू जैसा गोल कर लेना है। उसके बाद अंगुली की मदद से एक चूड़ा जैसा बना लेना है। चूड़ा बनाने के बाद आपके पास चम्मच है तो चम्मच की मदद से इस तरह से थोड़ा थोड़ा काट जैसा लगा देना, एक शेप जैसा, modak का जैसे शेप होता है ना, एक शेप आ जाएंगे और देखने में भी उतना ही सुंदर रहेंगे। देखो कितना अच्छे से बन के तैयार हो गया मेरा ये modak. इसी तरह से मेरा बाकी का modak भी मैंने बना के तैयार कर लिया। देखो बहुत सारे modak बन के तैयार हो गया। और आपके घर में गणेश चतुर्थी है तो आप ये गणेश चतुर्थी में दस दिन की जगह एक दिन तो भोग में आप दे ही सकते हो इस तरह का नारियल का modak. आप लोग को कैसा लगा इसलिए बता रही हूँ, कमेंट करके बताना। और मेरे चैनल पे नए फ्रेंड होके आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए भूलना नहीं। इसी तरह से मैंने पूरा modak को बना के तैयार कर लूँगी प्लेट में। और बाकी का दो मैंने हाथ से ही बना लेती हूँ क्योंकि हाथ का modak भी देखने में बहुत सुंदर हुआ। इसी तरह से मैंने पूरा बना लिया। और आज के लिए इतना ही। अच्छा रहना, खुश रहना और गणेश चतुर्थी में modak खाते रहना। और आपके पास कमेंट रहेंगे तो modak की और ढेर सारी रेसिपी मैंने आप लोग को दिखा दूंगी। आज के लिए इतना ही, चलो बाय।